अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to Urdu girls. Viewers, आज मैं आपको v-placket के साथ Ban collar लगाने का बहुत इजी मेथड सिखाऊंगी। व्यूवर्स, Ban collar का ये साइज़ लार्ज और एक्स्ट्रा लार्ज के लिए बेस्ट रहेगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। व्यूवर्स, शर्ट की कटिंग ऑलरेडी मैं कर चुकी हूँ। अब शर्ट की फ्रंट साइड लें, neck की चौड़ाई 3.5 इंच मार्क करें, neck की लंबाई 4.5 इंच मार्क करें और स्क्वायर बनाएं। यहाँ वी के लिए 1 इंच पर मार्क करें। वी की लंबाई 3.5 इंच रखें। यहाँ से हल्की सी शेप देते हुए गोलाई करें। अब मार्किंग के मुताबिक वी का मार्क लगाएं। नीचे से प्लेकेट की लंबाई डिज़ाइनिंग के मुताबिक रखेंगे। अब मार्किंग के मुताबिक कट करें। व्यूवर्स, अब सेंटर से मैंने डिज़ाइनिंग के मुताबिक लंबाई रखते हुए कट किया। शर्ट की बैक साइड लें, फ्रंट साइड ऊपर फैलाएं। बैक neck की लंबाई 1 इंच लें, चौड़ाई सेम रखते हुए गुलाई करें और कट कर लें। अब बैंड कटिंग के लिए बुकरम लें और डबल फोल्ड करें। एक स्ट्रेट लाइन ड्रा कर लें। हमारे neck की चौड़ाई 3.5 इंच है तो इस लाइन पर 3.5 इंच पर मार्क करें। एक मार्क लंबाई में 3 इंच पर लगाएं। अब फ्रंट neck से इस तरह गुलाई करते हुए मेजरमेंट्स करें। व्यूवर्स, तकरीबन 5 टू 6 के दरमियान neck की गुलाई है तो थोड़ा एक्स्ट्रा रखते हुए हम इस मार्क से स्टार्ट करते हुए 6 इंच पर मार्क करेंगे। इस मार्क पर लाइन ड्रॉ करें। अब इस मार्क से आहिस्ता आहिस्ता गुलाई करते हुए यहाँ तक मार्किंग अटैच कर दें। बैन की चौड़ाई 1 इंच या थोड़ी कम रखते हुए मार्किंग करें। फ्रंट से हल्का तिरछा शेप दें। अब कट की मेजरमेंट्स कर लें। तकरीबन कट की लंबाई 13 टू 15 इंच है। बुकरम पर 1 इंच चौड़ी दो स्ट्रेट पट्टियाँ कट की लंबाई के मुताबिक कट कर लें। अब कंट्रास्ट कपड़े पर इस तरह से पेस्ट करें। अब फोल्ड करें, फिर फोल्ड करें और प्रेस करें। अब दूसरी साइड से फोल्डिंग रखते हुए एक्स्ट्रा कपड़ा कट करें और इसे इस तरह अंदर की तरफ प्रेस कर दें। दूसरी प्लेकेट भी इसी तरह प्रेस करें।
अब फ्रंट साइड लें, यहाँ कट तक मार्क लगाएं और नीचे मार्क से तकरीबन टू इंच छोड़ते हुए इस तरह वी शेप से स्टार्ट करते हुए मार्क करें और कट करें। अब दोनों प्लेकेट जो हमने इस तरह से फोल्ड करते हुए तैयार की हैं, इनकी किनारे की सिलाई लगाएं। दोनों प्लेकेट की ओपन साइड बाहर की तरफ रखें और ऊपर नीचे रखकर सिलाई लगाएं। दोनों ओपन साइड्स बाहर की तरफ हैं। अब इस तरह प्लेकेट पलट कर कट पर लाएं और प्लेकेट के सेंटर में मार्क लगाएं। कट और मार्क बराबर करें और पहली वाली सिलाई के ऊपर ही सिलाई लगा लें। सिलाई वाला हिस्सा ऊपर की तरफ करें और दोनों कॉर्नर में तिरछा मार्क करें और कट लगाएं। अब नीचे वाली प्लेकेट को इस साइड पर स्टिच कर लें। अब ऊपर वाली प्लेकेट को दूसरी साइड पर स्टिच करें। व्यूअर्स, इस मेथड से आप बहुत नीट और इजीली प्लेकेट तैयार कर सकती हैं। अब neck के साथ हल्की सी वी शेप देते हुए मार्क करके कट करें। इस तरह से neck की लंबाई मेजर करें। एट टू नाइन इंच रखते हुए बाकी प्लेकेट पिन अप करें। अब यहाँ से सिलाई स्टार्ट करते हुए प्लेकेट कवर कर लें। शोल्डर से स्टिच करें। आप डबल कपड़े पर बैन पेस्ट कर लें। बैन पेस्ट करते हुए कपड़े और बैन का सेंटर बना लें और दोनों साइड्स बैलेंस करते हुए पेस्ट करें। ऊपर वाली साइड पर बुकरम के साथ सिलाई लगाएं और एक्स्ट्रा कपड़ा कट करें। नीचे से भी फोल्डिंग के लिए कपड़ा छोड़कर कट करें। अब एक साइड बुकरम पर फोल्ड करते हुए स्टिच करें। सेंटर में कट लगाएं। गुलाई में भी हल्के कट्स लगाएं। फ्रंट से नेक लाइन बराबर करते हुए कट लगाएं। शोल्डर वाली सिलाई को इस तरह तिरछा कट करें। अब कट बराबर करते हुए बैन अटैच करेंगे। व्यूअर्स, बैन लगाते हुए neck की गोलाई को बिल्कुल लूज़ रखते हुए स्टिच करें।
अब गोलाई में कट्स लगाएं। व्यूवर्स देखिए, यहाँ हमारा बैन थोड़ा सा बड़ा है तो इसे इजीली कवर कर सकते हैं। अब हम यहाँ फ्रंट से प्लेकेट के बिल्कुल बराबर करते हुए बैन को शेप देंगे और स्टिच करेंगे। दूसरी साइड भी इसी तरह से शेप देते हुए मार्क करें और स्टिच कर लें। अब एक्स्ट्रा कट कर दें। देखिए, बैन प्लेकेट के बिल्कुल बराबर पर है। अब बैन सीधी साइड पर पलट लें, कॉर्नर प्रॉपर सेट कर लें, बैक साइड से स्टार्ट लेते हुए स्टिच करें। अब किनारी की सिलाई लगा लें। व्यूवर्स, बहुत खूबसूरत बैन तैयार है और प्लेकेट भी बहुत नीट बनी है। प्लेकेट पर बटन अटैच करें और अपने ड्रेस को खूबसूरत बनाएं। Thank you for watching. Video पसंद आए तो लाइक और शेयर करें, कमेंट्स करें और urdu girls ज़रूर सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।